Hello everyone, welcome back to my channel. मेरे सारे फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपने अपने घरों में एकदम सुरक्षित होंगे। आज डेट है 24 जुलाई और डे है फ्राइडे। आ, अभी इस वक्त आप देख रहे हैं कि मैं तुलसी जी के सामने रंगोली निकाल रही हूँ। हम लोग डेली वार के हिसाब से एक रंगोली बनाते हैं, जैसा कि फ्राइडे है यानी शुक्रवार, तो शुक्रवार का एक चिन्ह होता है वो बनाते हैं छोटा सा। और तुलसी जी के सामने लक्ष्मी जी के चरण या फिर स्वास्तिक, छोटा सा आज मैंने गणपति भी बनाया है, छोटा सा वो गणपति है स्वास्तिक के बगल में, जिसे मैंने ऑरेंज कलर से रंग भरा है। कभी भी आप रंगोली निकालो तो सफ़ेद रंगोली यदि आप बनाते हैं तो या तो उसके बीच में रंग ज़रूर भरने चाहिए। अगर रंग नहीं है तो आप हल्दी कुमकुम भी ऐसे डस्ट कर सकते, छिड़क सकते हैं, थोड़ा सा डाल सकते हैं लाल पीला कलर, तो भी वो सफ़ेद कोरी रंगोली नहीं होती है। आ, कुछ व्यूवर्स का कहना है कि मैं अपना ड्रेसिंग टेबल ऑर्गेनाइजेशन दिखाऊं। यकीन मानो मेरे पास कुछ नहीं है ड्रेसिंग टेबल में ऐसा मेकअप का सामान। गिनती की चार चीज़ें हैं जो मैं डेली यूज़ करती हूँ, जैसा कि काजल, लिपस्टिक, बिंदी, सिंदूर। ये चार चीज़ें हैं। तो एक सिंदूर की डब्बी में सिंदूर भरा रहता है। बिंदी या तो मैं कलर वाली लगाती हूँ तो मैचिंग वाला पत्ता रहता है, या फिर सीधा सिंपल रेड। और बस डेली का वही है, थोड़ा सा बॉडी लोशन या फिर मॉइस्चराइज़र जैसे मैंने अभी मंगाया है वो लैक्मे वाला थोड़ा सा लिया, हाथों में ऐसे मल लिया और वही वापस फेस में भी मैं लगा <laughs> लेती हूँ। वही दोनों ऐसे थोड़ा सा लेके उतना बहुत हो जाता है ना, ज़्यादा कुछ नहीं करती हूँ मैं। और काजल लेकिन डेली लगाने की एक हैबिट में है, तो वो मैंने बताया था कि मैंने ऑनलाइन काजल मंगवाया है, लिपस्टिक भी मंगाई थी। और अक्सर मैं ब्राइट यानी कि रेड लिपस्टिक लगाती हूँ, तो बस एक लिपस्टिक वही चलती रहती है, या तो कॉफ़ी कलर लगाती हूँ या फिर रेड में। तो इस समय जो मेरे पास लाइट शेड में है, मैंने दिखाया था ना जब काजल मंगाया था तो लिपस्टिक भी आई है, तो उसमें फिर आउटलाइन कर लेती हूँ मैं डार्क कलर की लिपस्टिक से, ब्रश से, तो वो फिर मिक्स एंड मैच हो जाता है, अच्छा लगता है। तो शुरू कर रही हूँ मैं किचन के काम। तो सुबह हस्बैंड गए ड्यूटी के लिए, तो उनका टिफ़िन था हमेशा की तरह, और टिफ़िन जो बना तो नाश्ते में भी खा के गए। और जो बर्तन थे वो मैंने सब साफ़ वाफ करके रखे, क्योंकि सुबह सुबह बड़ी जल्दी थी तो मैंने कोई शूटिंग नहीं करी। ये था कि मैं आराम से लंच टाइम की शूटिंग करूँगी। आज सब्जी पराठे थे तो नॉर्मली वो मैं शेयर कर चुकी हूँ, तो आज थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। बर्तन सारे मैंने हटा दिए हैं और यहाँ पर काउंटर टॉप पूरा क्लीन कर लिया है। गैस रखी है और इंडक्शन रखा है, लेकिन आज जो मैं लंच में बनाऊंगी तो वो इलेक्ट्रिक कुकर में बनाऊंगी, तो मैंने ये जगह खाली करी है। और दो छोटी कटोरी जितना चावल मैंने धुल के रखे हैं।
धुल के साफ़ करके रख लिया ना तो जल्दी बनता है। और ये मैंने लिया है प्याज, हरी मिर्ची, टमाटर, लहसुन, ये सारी चीज़ें फिर बारीक करके काट करके प्लेट में रखूँगी। और आज मैं एक चीज़ पूछना चाहती हूँ कि जो ये मैंने शूटिंग करी है, थोड़ा चेंज चेंज सा लग रहा होगा आपको। आज मैंने कैमरा दूसरी तरफ से लगा के रखा है जिससे थोड़ा हाइट में जा रहा है वो। और ये फ्रिज से मैंने निकाले हैं, फ्रीज़र में रखे थे हरी मटर जो मैंने स्टोर करके रखी है, तो इसे भी कटोरी में निकाल रही हूँ। यहाँ पे जो ड्रॉर होती है ना, इसी में से मैं सारी कटोरी कटोरी जो छोटे छोटे रंग बिरंगी है ना, यहीं से निकाल के रखती रहती हूँ। तो मैं ये पूछना चाहती हूँ कि जब आज आप पूरी शूटिंग देखेंगे तो ये जो कैमरे का डायरेक्शन आपको दिख रहा है ये कैसा लग रहा है, मतलब ये अच्छा लग रहा है तो फिर मैं इसी डायरेक्शन से शूटिंग किया करूँ, और या फिर अगर पहले वाला ज़्यादा अच्छा था तो मैं वैसा करूँगी। थोड़ा सा चेंज लग रहा है ना, हाइट में किया है आज। और अब मैं आलू काट रही हूँ, गोभी, हरी मटर मैंने निकाल ही ली है। और यहाँ पर सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ मैं, तो मैंने वही इलेक्ट्रिक कुकर ऑन किया, सरसों का तेल डाला दो चम्मच जितना, ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं है। और सूखे मसाले मैं रखती हूँ मसालदानी में, इन्हें पास में रख लूँगी। नमक रख लिया है और ये जितना भी सामान सबको तैयार करके रखा है। शूटिंग करना है तब तो मैं स्पेशली करके रखती हूँ, अगर नहीं भी करना है ना तब भी मेरी आदत में ही है कि मैं जैसे कुकिंग कर रही हूँ तो जितनी चीज़ें चाहिए वो सब पास में रख लूँ, ऐसे दौड़ना भागना ना पड़े। और जैसे ही तेल गरम हुआ तो एक चम्मच जीरा डाला है। यहाँ पर ये देखो बारीक कटी हुई लहसुन डाली है, और जब लहसुन और जीरा अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो हरी मिर्ची कटी हुई डाली है। मुझे ना आज कैमरे के पास ले जा कर के दिखाना पड़ रहा है सब कुछ। और फिर ये बारीक कटी हुई प्याज डाल दी है एक, लहसुन प्याज और जीरा अच्छे से भुन जाएं, हरी मिर्ची भी फ्राई हो जाए। फिर हम डालेंगे एक चम्मच अदरक का कद्दूकस किया हुआ पेस्ट, जो कि मैं छोटी वाली कद्दूकस से करके रखती हूँ। टमाटर मैंने बारीक काट करके डाले हैं तो वो भी डाल के भूनेंगे। पता है इस कैमरे में दूर है तो मुझे हर चीज़ ऐसे दिखानी पड़ रही है, फिर डालें। अगर ना दिखाओ डालते चले जाओ तो कई बार कुछ व्यूवर्स हैं अगर उनके ध्यान नहीं गया तो कहेंगे कि आपने वो नहीं डाला है, तो ये दिक्कत होती है, दिखाना पड़ता है। ये ड्राई मसाले हैं जिसमें कि मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, क्योंकि हरी मिर्ची हमने यूज़ किया है, एक चम्मच के करीब धनिया पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच गरम मसाला। ये चारों ड्राई मसाले मेरे फिक्स होते हैं, ऑलमोस्ट यही चीज़ें डालती हूँ मैं ज़्यादातर। और ये सूखे मसाले बंद करके मैंने मसालदानी हटा दी, वो वहीं सामने रखती हूँ कांच कांच का जो है वो शेल्फ़। और नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे। ये बरनी नमक वाली यहाँ रहती है, उसे भी यहाँ रख दिया। और सबको भूना है, आँच को मीडियम रखा है, सौते वाला जो ऑप्शन है उसमें रखा हुआ है और इस तरह भून रही हूँ। सब्जियों में मैंने आलू गोभी मटर ली है, आप यहाँ पर गाजर शिमला मिर्च भी ले सकते हैं। मैं Mix Veg Pulao बनाने।
अब हमने जो ये चावल सोख करके रखे थे, इस पॉट में धुल के रख दो ना तो ये जो नीचे छेद छेद बने हैं, होल से सारा पानी निकल जाता है और चावल में पानी नहीं रहता है, सिर्फ भीगे हुए चावल रखे हैं। तो ये सोख किए हुए चावल डाल दिए हैं और पहले से भिगो के रखो तो पुलाव बनाना हो या चावल बहुत ही परफेक्ट बनता है। और ये कोलम राइस है, किसी ने प्राइस पूछी है तो कभी सिक्सटी रुपीज़ के जी मिलता है, कभी सिक्सटी टू के करीब मिलता है, ऐसे दो चार रुपये आगे पीछे मिलते हैं, पर सिक्सटी तो हमेशा रहता है। और अब इसमें पानी डाल रही हूँ मैं, तो दो कटोरी चावल लिया है तो करीब मैंने चार कटोरी जितना पानी डाला है, क्योंकि ये पुराना चावल है, पानी काफ़ी सोख करता है और अच्छे से हमारी चारों लोगों के लिए खूब अच्छे से खाना हो जाता है। तो आज मैं लंच में बनाने वाली हूँ ये Mix Veg Pulao और इसे बंद कर देंगे। राइस वाला जो इसमें ऑप्शन है उसे सेलेक्ट कर देंगे और अब इसे भूल जाएंगे। भूल जाएंगे इसलिए क्योंकि अपने आप ये बंद हो जाता है, ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा और जब हम इसे खोलेंगे तब तक ये एकदम गर्म रहता है। इसमें सबसे अच्छा यही मुझे लगता है। तो चावल, पुलाव, बिरयानी ऐसी कुछ चीज़ें बनानी है तो इसमें ही बनती हैं। बिरयानी बहुत लोग कहेंगे आज की बनाओ, बनाने वाली हूँ मैं, जल्दी बनाने वाली हूँ। मेरी फ्रेंड है, उनको आना है घर में, तो उस समय बनाऊँगी मैं, उनको मतलब खिलाना है मुझे खाना, तो बिरयानी बनाऊँगी। अब मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल दिया है। हमारा राइस तैयार हो गया है। स्टीम पूरी निकल जाती है जब, तभी मैं कुकर खोलती हूँ। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और ये तैयार। लंच टाइम पे आज मैंने ये बनाया है। सुबह पराठे बने थे तो बच्चों ने भी सुबह पराठे और सब्जी खाई थी, उनके पापा खा के टिफ़िन लेके गए हैं। और लंच में मैं और शुभ ही हैं। शुभम ने तो जो पराठे सब्जी खाया उसके बाद तो बेचारा क्लास के लिए ही बैठा हुआ है और वो अपनी क्लास कर रहा है। लंच में मैं और शुभ ही हैं। जब भी हम दो लोग खा रहे होते हैं या बच्चे दो खाते हैं तो मैं ये प्लेट अक्सर निकालती हूँ। ये हमारी सेरेमिक की प्लेट है और दो ही हैं। ये मुझे एक बार प्राइज़ मिला था बैटर बटर में, एक कॉन्टेस्ट था, तो दो ही प्लेट्स हैं, तो इसलिए ये तभी निकलती हैं जब दो लोग खा रहे होते हैं। अदरवाइज़ जब चारों को खाना होता है तो वाइट वाली प्लेट निकलती है, क्योंकि एक जैसा रहे, चाहे स्टील हो चाहे कांच हो। ज़्यादातर हमारे घर कांच वाली ही है, वो ग्लास वाली ट्रांसपेरेंट दिखती हैं, वो भी है वैसी ही हैं। vegpulao बड़ा अच्छा लग रहा है। इसमें आप शिमला मिर्च गाजर भी डाल सकते हैं। और साथ में मैंने हरी चटनी ली है। हरी चटनी के साथ ही ज़्यादा अच्छा लगता है, इसीलिए ना तो मुझे पापड़ याद आ रहे हैं ना कुछ अचार याद आ रहा है। चटनी एकदम चटपटी तीखी वाली चटनी, जैसे कल मैंने बनाई थी ना वो भजिए पकौड़े के साथ, और इस हरी चटनी में करी पत्ता डालने से टेस्ट और भी ज़्यादा मस्त लग रहा है। तो खूब ढेर सारा धनिया, हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन, टमाटर की चटनी के साथ हम लोगों ने खूब जी भर के खाया माँ बेटी ने, और रख दी हैं प्लेट्स। अब मैं शाम की शूटिंग करूँगी। शुभम ट्यूशन जब इसकी क्लास हो जाएगी उसके बाद खाएगा और कुकर में गर्म रहेगा।
और शुभम ने भी अपना टाइम से खा लिया था। जब उसने कुकर खोला तब भी चावल गर्म था, यानी उसने हम लोगों से आधा एक घंटे बाद खाया था। और जब हस्बैंड ड्यूटी से आए तो शाम को जैसे होता है कि भाई कुछ खाना है, तो जो पुलाव बचा था तो उन्होंने भी वही खाया और उन्हें भी बहुत पसंद आया। तो इस तरीके से कई बार होता है जब लंच में हम लोग कुछ अलग बनाते खाते हैं तो जब शाम में अगर वो आए, उनसे पूछ लिया, उनको इच्छा हुई तो खा लिया, तो उनके लिए लेकिन मैंने बाउल में माइक्रोवेव में गर्म करके वो दिया पुलाव, तो उन्होंने भी खाया। तो अब एक ये भी रहता है सबने खा लिया है शाम को, मतलब उन्होंने भी कुछ खा लिया, शुभम ने तो देर से ही खाया था, मैं और शुभी तो खा के ही बैठे थे। तो यहाँ पर दूध आया शाम का, बॉईल किया, हस्बैंड ड्यूटी से आए हैं तो हरी मिर्ची और ये कद्दू लेके आए हैं। हरी मिर्ची आप देख रहे हो कितनी अच्छी फ्रेश फ्रेश सी है, इसे मैंने धुल के रखी है और कद्दू भी साफ़ करके रखा है। और रात के खाने की तैयारी के लिए मैंने मूंग की दाल भिगो के रखी है। ये दाल मैंने करीब पाँच बजे भिगोई थी, घड़ी में देखा था मैंने टाइम पाँच बजे थे। दो घंटे में मूंग की दाल बहुत अच्छे से भीग जाती है, ये बात मैं अक्सर कहती हूँ। जैसा कि अभी सात बज रहे हैं और अब मैं मूंग की दाल को पीस रही हूँ। ये मार्केट की बिना छिलके वाली पीली वाली मूंग की दाल है, बहुत जल्दी भीग जाती है। इसमें हमने हरा मिर्च डाला है और अदरक डालना है। अदरक को मैंने घिस के डाला है जिससे अच्छे से पेस्ट हो जाए। कई बार टुकड़े डालो ना, जब दाल पीसते हैं तो वो टुकड़े अलग-अलग रह जाते हैं, तो इसलिए मैंने ऐसा किया। मेरे साथ अक्सर ऐसा होता है। तो अब अदरक और हरी मिर्ची डाल करके मूंग की दाल का हमने अच्छा सा बारीक सा पेस्ट बनाया है, जैसा मैं मूंग की दाल ढोकले या फिर डोसे के लिए बनाती हूँ। लेकिन आज हम लोग ना तो चीले बनाने वाले हैं ना ही डोसे बनाने वाले हैं। आज हम बहुत ही स्पेशल सी रेसिपी शेयर करने वाले हैं। एक बार और बना चुकी हूँ मैं, जब बेटर बटर ऐप के लिए काम करती थी तब मैंने ये बनाया था। मूंग की दाल का नाश्ता या खाना बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है। इसे moonglet कहते हैं। और इसमें डाला हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच डाला है लाल मिर्ची पाउडर और नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। ये मूंग की दाल हमने सिर्फ एक बड़ी कटोरी जितनी भिगोई थी, जो स्टील के बाउल में सर्व करती हूँ ना दाल सब्जी वगैरह, वैसी बड़ी बाउल, उसमें ही ये चार लोगों का आराम से हो जाने वाला है। मूंग की दाल भीगने के बाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और इतना ही मैंने किया कि रात में ही इसका काम तमाम हो जाए, मतलब बचे <laughs> नहीं, कल तक ना चले, क्योंकि वो थोड़ा-थोड़ा बचता है फिर फ्रिज में बड़ी उलझन होती है। या तो इतना बचे कि कल सब लोग खा लो नाश्ते में, वो उतना होता नहीं है, तो बीच का ना रहे। तो अब मैंने नमक हल्दी मिर्ची मिक्स करके रख दिया है, बाउल साइड में ढक दिया है क्योंकि बहुत बारीक बारीक कीड़े रहते हैं। और हरी मिर्ची सूख चुकी है, पानी झड़ गया है, तो उनकी डंठल निकाल रही हूँ। डंठल निकालने से हरी मिर्ची फ्रेश रहती है ज़्यादा दिनों तक, क्योंकि ज़्यादातर जो डैमेज होती है या ख़राब होती है, सड़ती है मिर्ची, वो डंठल की वजह से। हमारी तो शुरू से लेके आखिरी तक एक एक मिर्च यूज़ होती है पूरी। और कद्दू का ऊपर का जो गीला गीला वाला हिस्सा है वो मैंने नाइफ़ से एकदम पतला सा करके निकाला है, वरना इसकी वजह से भी कई बार कद्दू ऐसे अंदर से सड़ने सा लगता है। फ्रिज में रखते हैं हम लोग तो भाई। अब मैंने बारीक काटी है टमाटर, हरा धनिया और मुझे काटना है प्याज, तो जिसके लिए मैंने लिया है मिनी चॉपर, क्योंकि मैं एकदम फाइन चॉपिंग करने वाली हूँ। यहाँ पर आप शिमला मिर्च ज़रूर लेना, मुझे ख्याल नहीं रहा कि मैं बोल देती घर में, मतलब हस्बैंड को लाने के लिए, और जो आई थी वो दो दिन में हमने खूब उसका यूज़ कर डाला शिमला मिर्च का। तो यहाँ पर शिमला मिर्च और प्याज टमाटर चाहिए आपको इस रेसिपी के लिए, moonglet के लिए। ये दिल्ली का बहुत ही फेमस नाश्ता है, स्ट्रीट फूड है ये, मतलब इसको आप स्ट्रीट फूड भी कह सकते हैं क्योंकि मार्केट में मिलता है, घर में तो बनता ही है। तो एकदम फाइन चॉप हुई है ये देखो मिनी चॉपर से प्याज मैंने ढक दिया इस प्लेट को भी, और कटोरी के ऊपर प्लेट रखी, यानी कटोरी भी ढकनी है, बर्तन कम यूज़ कर रहे हैं तो इस तरह की हरकतें बहुत करती हूँ मैं। तो अब मैंने ढक के रख दिया है। और यहाँ पर जो बर्तन थे वो भी मैंने धुल दिए हैं, क्योंकि ग्राइंडर जार, थाली, कटोरी, चम्मच ये चालू रहता है। अब दूध के पैकेट धुलो तो कैंची भी रोज़ धुली नहाई जाती है, <laughs> कैंची को भी नहलाया जाता है, चाकू तो रोज़ नहाता ही है चार बार। और अब ये सारा सामान मैंने साइड में रख दिया है क्योंकि आज मुझे डिनर में ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। तो वही शाम को फिर दिया बत्ती का टाइम, तो सीढ़ी में यहाँ पर लाइट जलाई जाती है, मतलब शाम होने से पहले। और फिर यहाँ पर दीपक लगा रही हूँ मैं। ये देखो शाम का दीपक बस यही होती है कि आरती कर लेना तुलसी जी की और दीपक रख देना। रंगोली तो वही सुबह जो बनी होती है वही बनी रखी रहती है, रंगोली दोबारा नहीं बनाते हैं। किसी ने मेरे से पूछा था रंगोली को क्या मतलब कैसे निकालते हैं, तो कपड़े से ही मैं नॉर्मली झाड़ लेती हूँ और फिर एक वो हमारा पॉट रखा है वहाँ पर डाल देते हैं, तो इकट्ठा होता रहता है। फिर आप इसे कहीं भी ऐसे मिट्टी की जगह में डाल सकते हैं। और बस शाम का ये हो गया। देव पूजा होती है तो वही दीपक वहाँ पर भी लगाती हूँ मैं, देवघर में भी एक दीपक। शाम को मेरी चाय बनी थी, तो जब हस्बैंड आए थे उनको भी चाय, वही जैसा कि आपने कई बार देखा है, शाम में चाय ले लिया और वो खा लिया vegpulao. शुभम ने देर से ही खाया था और जब हम लोगों ने चाय ली तो बच्चों को वही दूध देना रहता है, दोनों बच्चों को शाम में दूध दिया तो सबका पेट भरा, अभी कोई खाने का नाम नहीं ले रहा था। तो थोड़ी देर मैंने फिर सब फ्रेंड्स को रिप्लाई किया। यहाँ पर ये देखिए एक बड़ी टेस्टी सी चटनी होती है, जैसे कि हरी चटनी जो मैंने बताया था ना पकौड़े के साथ बनाया था, सेम हरी चटनी आप वैसे ही बनाओ और उसमें दो चम्मच टोमेटो केचप डाल के मिक्स कर दो। ये टेस्टी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार और कुछ मैंने रेसिपी बनाई थी, मुझे याद आ रहा है शायद ढोकले बनाए थे या कुछ ऐसा बनाया था स्नैक, उसके साथ मैंने बताया था कि जब भी आप हरी चटनी, नॉर्मल सी चटनी बनाते हैं, हरी चटनी, उसमें दो चम्मच टोमेटो केचप मिक्स कर दो, भले वो देखने में अच्छी ना लग रही हो पर खाने में बड़ा अच्छा सा टेस्ट आता है इस चटनी का। तो ये मैंने मिक्स करके रखा है। और ये जो दाल हमने पीस करके मिक्स करके रखा था, बारीक टमाटर प्याज सब कुछ तैयार करके रखा है। तो इस रेसिपी के लिए आपको जैसे एक एक moonglet बनाना है तो पहले आप उतनी ही क्वांटिटी लो किसी भी बर्तन में। सपोज़ मैंने अभी दो कलछी, बड़ी बड़ी कलछी मूंग की दाल का पेस्ट ले लिया। इसमें बारीक कटे हुए दो चम्मच टमाटर, दो चम्मच प्याज डाल देना है, थोड़ा सा हरा धनिया डाल देना है, शिमला मिर्च है तो आप यहाँ पर वो भी डाल देंगे, मतलब सब्जियाँ आपको एक चम्मच भी कर सकते हो, इस तरीके से डाल देना है।
जितना बनाना है उतने ही बैटर में हर चीज़ मिक्स करनी है। जैसे ये नहीं कि आपने पूरे में बैटर में मिक्स कर लिया। अब आप इसे अच्छे से मिक्स कर लो। अब यहाँ पर चाहिए हमें इनो। ये मैंने वन एट वाली ली है, जैसे वन फोर्थ होती है उससे भी आधी चम्मच, क्योंकि ज़्यादातर लोग वन फोर्थ टीस्पून डालते हैं, पर मैंने उससे भी कम डाला है। और इसमें एक चम्मच पानी डाल दिया है। जैसे ही इनो डाला, इनो के ऊपर पानी डालते ही आप देख रहे हैं कि इसका फर्मेंटेशन स्टार्ट हो गया है। बटर, इसके लिए बटर ज़रूरी है। आप घी तेल में भी बना सकते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन टेस्ट बटर का ज़्यादा अच्छा आएगा। अगर घर में रखा है बटर तो ज़रूर यूज़ करें, खाने का दिल है तो मंगा लें, मतलब बटर से टेस्ट में फ़र्क आप फील करेंगे। अब मैंने कढ़ाई में वो बैटर जो अभी तैयार किया ना, इनो डाल के तुरंत, इनो उसी वक्त डालना है जब आपको इसे तैयार करना है। इसे ना तो डोसे की तरह पतला करना है, ना चीले की तरह रगड़ के फैलाना है। बस ऐसे हल्के से हौले से चम्मच ऐसे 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 कर दिया ना, थप थप करके वो फैल जाता है। और इसे ढक देंगे, ये क्योंकि थोड़ा थिक बनता है और लेकिन बहुत टेस्टी लगता है। तो ढका, फिर इसे ऐसे आप पैन को हिला देते हो कढ़ाई को, तो ये देखो मतलब नीचे जो चिपका हुआ नहीं, ये समझ में आ जाता है। फिर आप इसे ढक दो, फिर इसे पकने दो। नीचे से बहुत डार्क ना हो लेकिन खूब अच्छा सा कलर जो मूंग की दाल का आता है ना, एक गोल्डन वाला डार्क सा कलर, वैसा तो एटलीस्ट आ जाए। मैंने प्लेट्स भी निकाल के रख ली हैं कि फटाफट से बनता जाए और सबको देना शुरू करो, क्योंकि ये गरम गरम टेस्टी लगता है। और इस moonglet को आप सुबह ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं, या फिर जिस तरीके से हम लोगों ने आज डिनर में खाया है, कुछ हल्का खाने का दिल करे तो आप बना सकते हैं। बटर लगा करके फिर से वापस सेम प्रोसीजर करना है। पैन या कढ़ाई जो भी आप यूज़ करते हैं उसमें बटर लगाएं और बस उतना ही बैटर तैयार करें, मिक्स मिक्सचर जो भी डालना है आपको उतना ही तैयार करें जितना एक बार में लगना है। और ढक कर के पकाने से पूरा अंदर तक भी पक जाता है और ऊपर और नीचे से पलट करके दोनों साइड से अच्छा सा सेंकें तो करारापन भी आता है, ऊपर की जो लेयर होती है और अंदर से एकदम सॉफ्ट लगता है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और बड़ों को भी। बटर ऊपर से भी लगा करके सेंकें, जब भी आप पलटते हैं तो दोनों साइड से उसमें बटर लग करके फिर अच्छे से सिकता है। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है। सब्जियां तो अब मैंने बोला ही है कि आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, गाजर शिमला मिर्च का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। अब चूँकि घर पे नहीं थी तो हमने नहीं डाला और बहुत ही अचानक से इसका प्लान किया हमने, तो पहले से नहीं मंगा के रखा था। बस इस तरीके से पलट कर सेकते जाएं। आप हरी चटनी के साथ भी इसे खाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। वो तो एक टेस्ट चेंज करने के लिए मैंने चटनी के लिए बोला, और बच्चों को केचप के साथ भी बहुत अच्छा लगता है। बस इस तरीके से एक एक करके सेकती जा रही हूँ मैं। ये गरम-गरम अच्छे लगते हैं खाने में, तो एक एक सबकी जैसे तैयार होता जा रहा है तो मैं प्लेट में डालती जा रही हूँ।
आप इसे पूरा एक सिंगल पीस भी ऐसे दे सकते हैं, सर्व कर सकते हैं और ये उसको ऐसे हाथ से तोड़ तोड़ के भी खा सकते हैं। लेकिन जैसे पिज़्ज़ा कटर से आप कट करते हैं तो बच्चों को खाने में आसानी रहती है। दोनों ही साइड से बटर लगा के ऐसे सेकते जाओ और प्लेटिंग करते जाओ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी है और कम घी, तेल, मसालों से छुट्टी। वही सब्जी बने तो मसाले, तेल कुछ ना।